Welcome to my channel everyone. I'm Manju और you are watching your useful educational channel Easy for Education. चलिए आज मैं आपको कुछ न्यू सिखाती हूँ। स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, मैं फिर हाजिर हूँ एक और न्यू लेसन लेके 181 ईमेल राइटिंग। सो प्लीज़ मेरे साथ लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि मैं आपके साथ पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करने वाली हूँ। सो इसलिए स्किप मत कीजिएगा और मेरे साथ प्लीज़ प्लीज़ लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन होने वाला है। और अगर आप new students and learners visit कर रहे हैं तो प्लीज़ जल्दी से subscribe कीजिए और hit the bell icon as well, क्योंकि आने वाले टाइम में ऐसी लर्निंग से लेकर वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ जो कि आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाली है। सो प्लीज़ जल्दी से चैनल को subscribe कीजिए और देर ना करते हुए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का lesson. Let's get started. Point M students and learners, recap. आपको अपना लेसन को रिकैप करना है, ठीक है। अब इसमें ये नहीं दिया है कि लेसन यही रिकैप करना है या आपको प्रीवियस लेसन रिकैप करने हैं, तो वो आपके फैसिलिटेटर के अकॉर्डिंग हो सकते हैं, ठीक है। सो देन नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। आपको ये जितने भी क्वेश्चन दिए गए आपको ये डिस्कस करने वाली हूँ मैं आपको। सो प्लीज केयरफुल होकर सुनिएगा। Okay okay next, mail can be delivered by. Okay, यहाँ पे सिर्फ मेल है ना कि email. Okay students and learner, mail. So mail किसके थ्रू डिलीवर होता है? देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ईमेल नहीं लिखा, सिर्फ मेल है। तो अगर मेल है तो मेल पोस्ट ऑफिस के थ्रू, हार्ड कॉपी जो होती है जिसको हम पकड़ सकते हैं वो पोस्ट ऑफिस के थ्रू डिलीवर होता है। हर कोई पोस्ट करता है जो कि जो पढ़ा लिखा पर्सन नहीं होता है, जिनको हार्ड कॉपीज पहुंचानी होती है वो पोस्ट ऑफिस के थ्रू या कुरियर कुछ कंपनीज होती हैं उनके थ्रू भी भेजा जाता है आजकल, ठीक है। तो उनके थ्रू भी हो सकता है। और सॉफ्ट कॉपी जो होती है, जैसे हमको एक दो मिनट में ही किसी को सेंड करना है, वो ईमेल के थ्रू भेजा जाता है। सो, दो चीज के थ्रू हो सकता है, एक हार्ड कॉपी हो सकती है, soft copy. Hard copy post office और प्राइवेट कंपनी जो होती हैं कुरियर कंपनी, उनके थ्रू भेजा जाती है hard copy. Soft copy Google mail, Yahoo dot com के थ्रू आपका इलेक्ट्रॉनिक मेल के थ्रू भेजा जाता है। तो आई होप आप ये क्लियर हो गया होगा मेल किस किस थ्रू डिलीवर्ड होता है, ठीक है। आप इन English में आप इसको बोल सकते हो। देन सेकंड पर आ जाते हैं, Email is the short form for, email किस का जो ईमेल का जो फुल फॉर्म है वो क्या है? फुल फॉर्म जो है ना इलेक्ट्रॉनिक मेल है, electronic mail. Okay, electronic mail. अब आ जाते हैं थर्ड पे। थर्ड पे, what comes to your mind when the word email is mention. Basically आपके दिमाग में आ, क्या ईमेल से रिलेटेड आपको मेंशन करना तो आपके दिमाग में क्या आता है? तो ईमेल को अगर आपको मेंशन करना तो बेसिकली क्या है, डे टू डे लाइफ में आजकल जो कि एक लर्नर है, स्टूडेंट है, वर्क प्लेस है, जो वर्किंग है, उसके लिए ईमेल बहुत इंपॉर्टेंट है डे टू डे लाइफ में। किसी को मेल करना हो, किसी को कुछ अपना पर्सनल लिख के देना हो, आपका, आपका रिज्यूम सेंड करना हो, तो ईमेल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्विकली हम अपनी इंफॉर्मेशन इन अ सेकेंड में हम किसी को भी थ्रू कर सकते हैं, ठीक है। सो इस तरह से आप मेंशन कर सकते हो। ऑलराइट, सो आज की डेट में ईमेल बहुत इंपॉर्टेंट है। हर किसी के पास ईमेल अकाउंट लगभग है ही, जो कि वर्किंग है, जो कि फोन आजकल जो यूज कर रहे हैं ना, उनके पास भी ईमेल आईडी है, उनको भी कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ मेल आते ही हैं। सेवेंटी टू एटी परसेंट के पास आप खुद का ईमेल अकाउंट है, जिनके पास फोन है उनके पास तो है ही, और जो यूज करते हैं एटी टू नाइन्टी परसेंट में भी यूज करते हैं, मे भी क्या हाँ जी करते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स। और ये तो आपको पता ही होगा, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। अगर आप स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स हैं तो ये तो आपको पता ही होगा। मेंशन करना है कि डे टू डे लाइफ में हर जगह, वर्क प्लेस हो, चाहे स्कूल हो या कॉलेज हो, institute हो, वहां पे ईमेल बहुत मस्ट होता है, हर कोई यूज करता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट पर आ जाते हैं।
स्टूडेंट्स लेना, चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
To be able to send and receive a message by email, both the sender and the receiver must have must have email account. उनके पास ईमेल अकाउंट होना मस्ट है, तभी वो एक दूसरे को मैसेज सेंड कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट है you can create your email addresses using domain such as Google mail से आप कर सकते हो, Rediff mail, okay, Yahoo dot com. मुझे ये तीन मुझे ये याद है, मोस्ट ऑफ द हर कोई जानता है। जीमेल अकाउंट, गूगल अकाउंट जो होता है, ठीक है, Rediff mail and Yahoo dot com. और अगर आपको कोई भी याद हो तो आप अपने FEA में डिस्कस कर सकते हो। मुझे जीमेल के अलावा याहू और रेडिफ मेल मुझे याद है, ठीक है। तो उनके थ्रू आप अपना ईमेल एड्रेसेस क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। देन नेक्स्ट पर आते हैं, ऑल ईमेल एड्रेसेस आर, Protected by protected by password. Without password हमारी ईमेल आईडी प्रोटेक्ट नहीं होती है, ठीक है, वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है स्टूडेंट्स एंड लर्नर। Then यहाँ पे आ जाते हैं, an email addresses has the following from creator choice और डोमेन नेम, ठीक है। सो यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिए गए हैं, ठीक है, इनको रीड करना है। Then एक होता है प्रोफेशनल, जो कि वर्क प्लेस पे होता हो सकता है, स्टूडेंट की आईडी हो सकती है, और जैसे हाउस वाइफ हो गया, ऐसी कोई भी जो आईडी बना लेता है। एग्जाम्पल में फर्स्ट वन है, आप इस तरह से क्रिएट कर सकते हो क्रिएटर चॉइस में, ओके। अदरवाइज आपको प्रोफेशनली प्रोफेशनली फॉर्मल वे में आपको ये देखिए Ramesh at Rediffmail dot com, okay, यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ अभी है रेडिफमेल डॉट कॉम, ठीक है। Ji Ganesh Kumar Gmail at the rate Gmail dot com, okay. इस तरह से आप प्रोफेशनली आप ईमेल आईडी क्रिएट कर सकते हो खुद की, और क्रिएटर चॉइस भी आप कर सकते हो। अगर आप प्रोफेशनल हो तो आपको प्रोफेशनल वे में इस तरह से करना है, ठीक है। Then हाँ, अगर आप कहोगे तो मैं इन पे भी एक वीडियो बना दूंगी, अगर कमेंट सेक्शन में आएंगे कम से कम फिफ्टी अगर स्टूडेंट कहते हैं तो मैं ईमेल आईडी एक अलग से ईमेल आईडी के बारे में अपने वे में आपको बता सकती हूँ, मुझे भी थोड़ा बहुत इसके बारे में नॉलेज है, ठीक है। सो आप कहेंगे तो मैं आपके लिए वो वीडियो क्रिएट कर दूंगी, कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। सो ये हो गया एक क्रिएटर चॉइस, ये आपका क्रिएटर चॉइस की हो गया, आप बना सकते हो email ID. Then professional way में यहाँ पे दिया गया है, ठीक है स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, क्लियर? कोई डाउट्स हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हाँ students and learners, point B में, पॉइंट बी में देखिए इनबॉक्स। इनबॉक्स क्या है? अगर आप एफ स्टूडेंट हो और आपको ये, अगर आप फ़ोन यूज़ करते हो तो आपको इनबॉक्स तो पता ही होगा। इन केस ऑफ जो न्यू कमर्स हैं जिनको नहीं पता, इनबॉक्स जिसमें हमारे ऑल ओवर द मैसेज हम जो रिसीव करते हैं, जो हमें आते हैं, वो इनबॉक्स के अंदर आते हैं। तो ये आपका इनबॉक्स है, ठीक है। इनबॉक्स में जितने भी मैसेजेस आते हैं वो लिखा हुआ भी अभी मैं आपको आगे और भी समझाऊंगी। तो इनबॉक्स वो होता है जिसमें हमारे हमको मैसेजेस आते हैं, वो इनबॉक्स के अंदर आते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
Students learner point C, point C में write in an email, okay, outbox and draft box. So first हम बात कर लेते हैं आउट बॉक्स की। ये क्या है स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स? जैसे कि हम किसी को मेल सेंड करते हैं और कुछ ज़्यादा हैवी अटैचमेंट होते हैं या हैवी कोई भी फाइल होती है तो वो किसी कारणवश जब अटक जाती है ना, नहीं जा पाती, तो वो आउट बॉक्स में चली जाती है, ठीक है। कहाँ चली जाती है? आउट बॉक्स में। अगर हम किसी को कुछ ईमेल सेंड कर रहे हैं और वो हैवी है, उसकी एमबी बहुत हैवी है, तो वो कभी-कभी स्लो डाउन होने के कारण वो आउटबॉक्स में अटक जाता है। लेकिन जैसे सर्वर वगैरह ठीक होता है तो आउटबॉक्स से सेंड हो जाता है, ठीक है। इसके बारे में अगर आपको डिटेल में जानना तो मुझे प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, तो मैं आपके लिए वो वीडियो क्रिएट कर दूंगी। Then आ जाते हैं आप ड्राफ्ट पे। ड्राफ्ट क्या होता है, जैसे हम किसी को आ, हमें रिप्लाई करना है या हमने कोई ईमेल राइट डाउन कर रहे हैं, ठीक है, वो आ, हमने आधा अधूरा छोड़ दिया है, ठीक है, वो कंप्लीट है, इनकम्प्लीट है और हमने उसको ऐसे ही छोड़ दिया है, तो वो कहाँ चला जाएगा, as it is draft box के अंदर, ठीक है, तो वो ड्राफ्ट बॉक्स में चला जाता है। कोई भी हमने, जैसे हमने किसी को रिप्लाई देना है, किसी को कुछ सेंड करना है, वो आधा अधूरा रह गया है, कंप्लीट नहीं है, ठीक है, हमें उस पर और वर्क करना है, ठीक है, तो वो ड्राफ्ट बॉक्स में चला जाता है। I hope इतना आप समझ गए होंगे। Then ये आपका है बेसिकली, आ, ये यहाँ बताया गया जो भी आप ईमेल राइट डाउन कर रहे हो तो उसके बारे में डिस्कशन है। ये आपका हो गया फर्स्ट एरो जो दिया गया, same as a formal letter है ये आपका, ठीक है, ये बता रहा है। यहाँ पे आपके साइन होंगे, ये शो कर रहा है, ठीक है। Then आपका फुल नेम, कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। Then यहाँ पे आपका सेंटेंसेस जो भी आप राइट डाउन करोगे सब्जेक्ट में, then main body जो होती है लेटर की वो है, then closing sentences जो आपके हो जाते हैं वो है, ठीक है। चलिए मैं आप आगे आपको और शो कर दूंगी, इसके बारे में डिटेल देती हूँ। I hope आपको ये इतना क्लियर हो गया होगा। हाँ स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, अब यहाँ आ जाते हैं, नेटिकेट क्या है। हमने एटिकेट सीखा था, सेम वैसे ही है, बस ये जो हमारा, हम जो सोशल मीडिया पे रहते हैं, ईमेल आईडी जो भी हमारा सोशल वर्क है, जो भी वर्क प्लेस है, उससे रिलेटेड जो भी हम लिखते हैं, कुछ भी करते हैं, उसमें भी कुछ एटिकेट्स होते हैं, उनसे रिलेटेड है। देखिए डूज एंड डोंट्स, ये आपको रीड करना है। यूज अ सब्जेक्ट लाइन, जो भी आप ईमेल राइट डाउन कर रहे हो उसमें क्या क्या आपको नेटिकेट्स यूज करने वो शो कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। ये सारा उसमें ये, इसको आप फॉलो कर सकते हो नेटिकेट में। और मैंने आपके लिए क्रिएट करके लिंक शेयर करी है, उसको भी चेकआउट कर लीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स। और मैं थोड़ा आपको अभी शो कर दूंगी। देखिए, write the most important information first, use numbers and bullet point to make the message crisp and clear, ठीक है। ये ये सारे आप इसको फॉलो कर सकते हो डूज में। Then आपको क्या फॉलो नहीं करना है डोंट्स में, ये सारी चीजें, ठीक है।
Write hello as your subject line, ये नहीं करना है क्योंकि हमारे ये प्रोफेशनल है। प्रोफेशनल अगर आप हो तो आप ये सब चीजें यूज नहीं कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि फॉर्मल लेटर अगर आप यूज कर रहे हो तो आपको नेटिकेट का यूज करना है, ठीक है। देन राइट अनरिलेटेड इंफॉर्मेशन, ये सारी चीजें आप रीड कर लीजिएगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मैं आपको आगे और शो कर देती हूँ। स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, ये देखिए आपको शो करने के लिए फॉर्मल लेटर फॉर्मेट है, ठीक है। Sender address, then date, receiver address, ठीक है, और greetings, subject, body, closing the letter and signature. So इस तरह से आपको दिख रहा होगा, इनको ऐसे ही फॉलो करके आपको राइट डाउन करना है, ये सही तरीका है, ठीक है। मैं आपको, आ, लाइन बाय लाइन इसलिए शो कर रही हूँ ताकि आपको और हेल्प हो सके, ठीक है। चलिए अब और आ, आगे आपको शो कर देती हूँ। स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, चलिए कुछ नेटिकेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। Email etiquettes same as short, keep it short, reply to all, ठीक है। ये सारे आपको और भी मैंने क्रिएट्स किए हैं, प्लीज उसको चेकआउट कर लीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ताकि आप भूले ना, इसलिए मैं बार-बार रिमाइंड करा रही हूँ ताकि आपको उससे हेल्प हो सके, ठीक है। सो ये कुछ नेटिकेट्स हैं जो कि आपको, अ, फॉलो करने चाहिए ईमेल राइटिंग में। स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, कुछ और etiquettes in your email writing, so इनको फॉलो कर सकते हैं। Use proper formatting, spelling and grammar, CC anyone you mention, okay. So ये पूरा पढ़ूँगी तो बहुत लंबी हो रही है वीडियो, इसलिए प्लीज आप पॉज कीजिए और इसको समझिए, देन डिस्कस कीजिए in your branch, okay students and learners. आपको शो करने के लिए ताकि आपको और हेल्प हो सके, ठीक है, बस यही रीजन है। ऑलराइट, सो आगे बढ़ते हैं। स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, ये आपको दिख रहा है, अ, ये सारे ईमेल लिखे गए हैं। सो इसमें लिखा गया है compare the two emails and discuss which is the more appreciated and why. आपको डिस्कस करना है इसमें से कौन सबसे ज्यादा बेहतर ईमेल राइटिंग लिखी गई है। सो, वो आपको फिर मैं अपने ग्रुप ऑफ के साथ डिस्कस करना है। देखिए फर्स्ट वन देख लीजिए, ये बस ऐसे जैसे इनफॉर्मल वे में लिखा गया है, जैसे फ्रेंड फैमिली के लिए लिखा गया है, ऐसे ही लिख दिया गया है, ठीक है। देन सेकंड वन है प्रॉपर वे में लिखा गया है, जैसे कि मैंने आपको अभी पहले शो किया, ठीक है। ये, ये फॉर्मल वे में, प्रोफेशनल वे में सेकंड वाला जो है ना वो लिखा गया, तो ये सबसे ज्यादा अ,
आ, सही है तो इस पे आप टिक करोगे, देन अप्रिशिएट इसी इस सेकंड वन को करोगे, ठीक है। चलिए एंड देन नेक्स्ट देख लेते हैं, ये वेबसाइट दी गई है, इसको भी आप चेकआउट कर सकते हो, W W teaching English. Okay, इस वेबसाइट पे जाके आप English से रिलेटेड और ज़्यादा सीख सकते हो, तो प्लीज़ इसको भी चेकआउट कर लीजिएगा और मैं भी ज़रूर करूँगी, ठीक है। देन आज के लेसन में इतना ही स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स। ये लेसन आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और आम, मेरा समझाने का तरीका आपको कैसा लगता है वो भी बताइएगा, और प्लीज़ लोगों के साथ ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा।